हेलो फ्रेंज, हमने अक्सर देखा होगा कि हम अपनी स्किन की क्यार करने के लिए कितने सारे ब्यूटी प्रोड़क्ट और घरेलियों नुसकों का प्रियोग करते हैं और ये सब हम इसी लिए करते हैं ताकि हमाई तषचा पर गंदगी बिर्कुल भी जमाना हो और हमाई तषचा हमेशे चमकती हुई नजर आई लेकिन क्या आपने कभी अपने पहले के मेकप किट के उपर ध्यान दिया है क्या आपने कभी अपनी मेकप किट की केर करने के बारे में सोचा है जी हाँ अगर हम अपनी skin की care अच्छे तरीके से करना चाहते हैं तो हमें अपने make-up kit की भी care अच्छे तरीके से करनी होगी ताकि हमारे मेकप किट में जितना भी सामान रखा हुआ है वो सही रहे, साफ सुतरा रहे और जब भी हम उसे इस्तेमाल करें तो वो हमारे चेहरे को ग्लो दें आई जानते हैं आज अपनी मेकप किट के केर करने के कुछ आसान से तरीके टिप नमबर वन है स्टोर हर ब्यूटी प्रोडक्ट के पीछे ये लिखा होता है कि आपको उसे किस जगा पर स्टोर करना है कई ब्यूटी प्रोडक्ट के पीछे लिखा होता है कि उन्हें कूल और ड्राइ प्लेस पर ही स्टोर करना चाहिए तो कई beauty products की पीछे लिखा होता है कि आप उसे room temperature पर भी रख सकते हैं इसलिए जो भी product आप खरीद रहे हैं उसके पीछे अच्छे तरीकी से पढ़कर देख लीजे कि आपको उसे store किस जगा करना है टिप नमबर टू ब्रश को साफ रखना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है फिर चाहे वो ब्रश आपका lip color लगाने के लिए हो ब्लश लगाने के लिए हो या फिर eyeshadow लगाने के लिए हो किसी भी प्रकार के ब्रश को गंदगी में ना रखें और महीने में कम से कम एक बार अपने सारे ब्रश इसको जैन या फिर शैंपू से अच्छे तरीके से वाश कर लें टिप नमबर 3 आपकी किट के अंदर जो भी पुराना समान है जिसकी shelf life खतम हो चुकी है उसे अपनी किट से हटा दीजे क्योंकि जिस चीज की shelf life खतम हो जाती है वो आपकी skin पर लगते के साथ ही कोई ना कोई reaction ज़रूर दे सकता है टिप नमबर 4 है air dry अपनी make-up किट को सब्ता में एक बार air dry ज़रूर करिए और उसे look after करिए अगर ज़रूरत है तो आप उसे गीले कबड़े या wipe से भी पोश सकते हैं और अगर आपकी make-up किट washable है तो आप उसे ज़रूरत की अनसार wash भी कर सकते हैं ताकि उसके अंदर की जमा सारी धूल मिट्टी बाहर निकल जाए तो दोस्तो यह है आसान से तरीके make-up किट के care करने के ताकि आपका make-up सुरक्षित रह सके और आपके चहरे की care आप अच्छे तरीके से कर पाएं मेरी beauty और health related videos को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजे